दोबी, कुमार, लुहार, बड़ई, नाई, मूची, निशाद, मल्ला इन जातियों के लोग जिस दिन देश के बड़े बड़े विश्व द्यालों में प्रोफेसर बन के हजारों की क्लास ले रहोंगे न यह देश बदलने लगेगा और इस देश को बदलने नहीं देने चाहने वाले लोग नहीं चाहते कि वो लोग प्रोफेसर बन जाए बड़ जात बतियुला से चोड़ जात लतियुला से यह वही लोग हैं जिन्नोंने इस तरह की कहावतें बनाई बड़ी जात के लोगों को बात करके समँमानित कया आता है बड़े बुद्य जीवी है यह जो एनफेस का घोटाला है केवल किसी OBC की हकमारी नहीं है कि हजार प्रोफेसर नहीं बन पाए आप एक देश नहीं बन पाएं आप एक राष्टर नहीं बन पाएं आप एक विश्रवद्याले नहीं बन पाएं इसलिए हम इस पूरे मामले को बहुत गंबिरता से उठा रहे हैं और इसे राष्ट्री एक घोटाला का है मन्युस्वर्ति का विश्रवद्याले बन जाएगा और बद्धु जनारति वारी एक दिन जो है दुश्रों के उतार गोश्यत हो जाएंगे एक जमाना वो था जब अर्बो करोडों की रुपे की चोरी को घोटाला का जाता था लेकिन मुदूदा दोर में आरक्षन के घोटाले की कई खबरे सामने आती रहती है पहले 79,000 शिक्षक भरती घोटाले में आरक्षन की चोरी पकड़ी गई और अब फिर से अकादमिक संस्तानों में घोटाले की बात आई है अलाबाद के जूसी में GB Pant Social Science Institute है जहां पर Assistant Professor और Associate Professor के नियुक्ती होनी थी लेकिन OBC के पदों को ये कहकर खाली छोड़ दिया गया कि इसके लिए कोई लायक उमिदवार ही नहीं मिला NFS यानी Non-Found Suitable कहकर उसको खाली कर दिया गया उस पर भरती नहीं की गई और बहुत सारी लोगों का कहना है कि ये दरसल घोटाला है और एक साजिश है जिसके तहत OBC की बोजनों की हकमारी हुई है तो ये पूरा मसला क्या है और क्या ये समस्या है इसको समझने के लिए मेरे साथ डॉक्टर लक्षमन यादव में आप चैरा देखकर समझ गए होंगे कि ये जाने माजने विचारक है लेकर दिली उनिवरसिटी में पढ़ाते हैं और खासकर इस मसले पर लगाता है और सोश सुटेबल या नन फॉन सुटेबल है यानि एक जमाना हुआ करता था जब देश के अकादमिक संस्थाओं में दलेत पेछड़े आदिवासियों को रिजर्वेशन नहीं था तब तो वह मासरसुती का पावन प्रांगड हुआ करता था वह एक लोगतांत्रिक देश का लोग रिजर्व के लोग अपवाद स्वरूप ही आएंगे थोड़े बहुत एकाद परसेंट सेस्टी ओबी सी के लोग कहीं कहीं न्योक्ति पा जाते हैं रिजर्वेशन लागू हुआ नबे के बाद हायर एजूकेशन में उसके बाद यह कहा गया कि जब रिजर्वेशन लग ग हुआ नहीं पर निए पैत्राइए जो दूणाचारियों के शकल में आधहुनिक दोड़ाचारी बन करके एक लव्यों का उठा काटने का पैतरा था कि अब आप अवेलेबल कंडिडेट को भी पर्मानेट अपॉइन्मेंट से रोकने के लिए एक नया किस्म का घोटाला ले आए, साज़ेश ले आए, NFS यानि नाट फाउंसोटेबल, नन फाउंसोटेबल, यानि जो लोग अवेलेबल हो गए उस मीनिमम इलिजिबिल्टी क्राइटेरिया को फुल्फिल कर रहे हैं जिस पर एक अपर काष्ट को नियुक्ति मिल रही है, उसी फुल्फिल क्राइटेरिया के बाद भी एक स्टेडूल काष्ट, स्टेडूल ट्राइब, या OBC को नियुक्ति नहीं मिल रही है, और वहां लिख दिया जा रहा था NFS, ऐसा नहीं है कि GB, PUNS, Social Science Institute में यह पहली बार हुआ है, यह इस देश में दशकों से होता चलाया, जब से रिजर्विशन लागू हुआ है, क्योंकि रिजर्विशन जब नहीं था, तब एक दो सम्वान आपस में केस बात के लिए नहीं पता है, कि इस प्रोफेसर के कंडिडेट का होगा, या कुल पती कंडिडेट का होगा, वहां NFS नहीं होता था एक का अपॉइन्मेंट हो गया, दूसरे को कही और शिफ्ट कर दिया, यह NFS की जो टर्म है, यह तब ही सामने आई, जब S.E.S.T. O.B.C.R. अरक्षन लागू हुआ, उससे पहले सवर्णों में NFS की कोई ऐसी अवधारना नहीं था, मतलब मैं कह रहा हूँ कि वो NFS जैसा क कुछ नहीं होता था, वो कहते थे कि अच्छा यहां पर जगडा हो गया, दो ताकत वर लोगून जगडा हो गया, नियुक्ती रद हो गए, अगली बार फिर कर दिया, एक ताकत वर में दूसरे का कही और कर दिया, NFS एक स्कैम बनकर के उबरा है ताब, जब रिजर्व जब रिजर्व सीटों पर NFS किया गया है, अब जिसका NFS किया जाता है, मुमन वो बोलता नहीं है, उसकी लिष्ट जारी नहीं होती है, कि किसका NFS किया गया, क्राइटेरिया नहीं पता चल पाती लोगों को, कि किस नंबर के API पर URL पोश्ट पर appointment हुआ है, किस पर नहीं हु लोगों को suitable नहीं पाना, किस तर्क से होता है, 100% interview देते हैं ये लोग, और interview के base पर ये permanent appointment करते हैं, जहाँ जहाँ रिटेन एक्जाम ने ये केवल interview है, वहाँ पहला scam ये होता है, कि यू आर मतलब सवणों के लिए रक्षण हो गया है, क्योंकि आपको तो पता ही नहीं, वो associate professor, उसी पर आप एक OBC को, एक SC को, किस आदार पर कहते हैं, कि आप suitable नहीं हो, ये सिधा सिधा जाती वादी है, तो इसमें जो लिस्ट आई है, जो जो जी बी पन्त वहाँ पे institution है, वहाँ से जो लिस्ट आई है, इसमें दो OBC के पर थे जिस पर नियुक्ति होनी थी, लेकि कोई भी लायक उमिद्वार नहीं मिला, तो क्या कोई वज़े बताई जाती है, कि आप PSD older नहीं है, आपका net, या JRF qualify नहीं है, या आपको experience नहीं है, क्या आपका चेरा ठीक नहीं है, आपकी शकल अच्छी नहीं लगरी मेर को, या मुझे आपका उपनाम अच्छा नहीं ल लेकिन जब ख़बर छपती है उसकी, तो एक बहुत प्यारी सी कहानी होती है, कि वो भागा, फिर पुलिस पर हमला किया, जवाबी कारवाई मारा गया, इस देश में, अकादमिक जगत में, ऐसे ही जूटी कहानीों से, लगातार बहुजनों की हकमारी जारी है, इसलिए वो कोई इसका सपश्टी कर नहीं देते, कि वो क्यों एक इंट्रिव्यू में किसी केंडिडेट को NFS कर रहा है, इसका कोई सपश्टी कर नहीं देते हैं, अब जैसे इस गटना पर हम लोग बात कर रहे हैं, जी भी पंत इस्टेटूट, अब इसकी पूरी वेकेंसी देखिए, और इसके बहाने मैं बहुत संख्शेप में समझाना चाहता हूँ कि एकेडमिया में अपॉइंट्मेंट प्रोसेस क्या होता है, आपने UGC और MHRD जो पहले हुआ करती थी, अब मिरिश्टर अफ एजूकेशन है, UGC ने इन सबने मिलकर एक नॉम्स बनाया है, कि एसिस्ट भरने के लिए सबको मौका मिला, अब वो जो इंस्टिट्यूट है, वो इसकी स्क्रीनिंग करता है, और अपने वेकेड़ पोश्ट के मुताबिक कहीं कहीं वो एक पोश्ट पर पचास लोगों को बुला रहा है, तो कहीं वो इंटेव्यू के लिए एक पोश्ट पर पांच सब्सक्राइशन, टीचिंग एक्सपिरियंस, रिसर्च प्रोपोजल, पोश्ट डॉक्टरल रिसर्च, जितने भी एकेडमिक इंडेक्स होते हैं, उसके आधार पर अपना API बनाते हैं, API के आधार पर 100 में जिसको जितना नंबर बनता है, उसके आधार पर एक लिष्ट बन 87, इस API इंडेक्स के 16 लोगों को UR काटेगरी में कॉल किया, EWS काटेगरी में 87 to 81, यानि जहां UR खतम हुए, उसके बाद EWS शुरू हुआ है, 87 to 81, 89 लोगों को EWS में कॉल किया गया, इंटेव्यू के लिए, वहीं OBC के लिए 93 to 83 API स्कोर के 16 लोगों कॉल किया गया, अगर UR मतलब open category होता है, unreserved category होता है, तो 93 से 87 के candidate जो OBC में डाले गए, उन्हें होना चीए था UR में, उसमें UR में वो appear हो सकते थे, वो eligible हैं, वो आपके UR की criteria की भीतर है, 93 to 87, आपने उन्हें OBC में क्यों डाला है, scam number one, scam number two, कि आपने 16 लोगों को जब इनमें कॉल किया तो 93 से 93 तक OBC में candidate आए, final result क्या आता है, final result में दो candidates UR पोस्ट पर select होते हैं, जसमें एक candidate का API score है 91, EWS में जो candidate appoint होता है, जो अपनी जाती छुपा करके यहां पर लिखा हुआ नहीं है, वो भी तिवारी हैं, इस सोच संस्थान के Social Science Institute के निदेशक भी तिवारी जी हैं, अचानक 2014 में आजाद हुआ, तो उसके पहले वो तिवारी नहीं लगते थे, तब वो दलितों बहुजनों पर लगते थे, और कांशे राम को दलतों गनेता बताते थे, अचानक 2014 के बाद होने लगा कि तिवारी न लगाने से बड़ा नुकसान हो रहा है, तो अब पूरे न क्लास है वो, और यूने काश्ट लिख घोर जाती बाद भरा होता है, अब समवेदन श्रील मूर्ख हम इनको कहें कि इनको जो टर्म है, समवेदनिक टर्म है, उनका मतलब भी नहीं पता, और अपनी जाती का ये सरनेम देखकर अपने लोगों को वार समय लोग जाती जाती स कोई API एड नहीं होती है, इंटर्व्यू में, बोर्ड मेंबर में जिसको चुल लिया, वो कोई नमबर नहीं बताते कि जैसने इंटर्व्यू दिया, अगर उसका सेलक्शन नहीं हुआ, तो उसको आपने कितना नमबर दिया, यह नहीं बताते हो, इसलिए, क्यासी नमबर व वाले शहलेंद कुमार सिंग है विनोध यादव है 89 वाले राजेश राजेश रोशन है 87 वाले यह सारे ओबीसी एलिजिबल नहीं थे क्या यह सुटेबल नहीं है आप इस पूरे स्कैम को इस रूप में समझे कि जब 81 वाला इस सुटेबल है तो 93 वाला ओबीसी क्यों सुटे में कुल्पती बना रहे हैं जो संग से जोड़ा हुआ सीधे सीधे वह आरेश की साखा लगा रहा है देश के विश्व द्यालियों में यह खुले आम हो रहा है हम बोलेंगे तो हमको नोगरी नहीं दोगे लेकिन हम बोलेंगे बिएचिव से ले करके बनारा सिंदो यह सर्च पेपर चोरी करके लिखने वाले को तुम कुल्पती बनाओगे जैसे अप्याई स्कोर में अपनी काबेलियस से तुमारी स्क्रीनिंग लिश्ट में जगे बनाई वह बीसी है उसकी जाती पसंद है और मुहमत शानवाज का हो सकता धर्म पसंद नहीं आया बीसी में ट सब्सक्राइब करके इंटर्वी लेते हैं ओबीसी एससी एश्टी को केवाल अप्जर्वर बना करके आप बैठाती हैं वह सब्जेक्ट एक्सपर्ट आज तक नहीं मिले अलेक्शन पैनल में सवर्ण वही लोग बैठके इसको सब्सक्राइब कि किसको नौकरी मिलेगी किस बैठेगा शडिल कास्ट का बैठेगा तो अब यह दलित पिछले आदिवासी आज तक इस काबल में तुम्हें दिखे कि वह सब्जेक्ट एक्सपर्ट बनके जाएं वह कि वह देखने जाएंगे कि जाती बेद हो रहा हैं और जब एक विक्ति है अगर वो कहेगा भी कि इं दिवासियों को NFS किया हैं तो इसको रिस्क्लोज करो बदे नार्तिवारी के साथ साथ और कौन लोग इसमें बोर्ड में बैटे थे यह NFS गोटाला इसी लिए किया जा रहा है ताकि 2020 में जब मैंने RTI लगाई कि देश के अकादमिक में अकादमिक जगत के 48 केंदरी विश् नहीं बना है कि वह 9 लोग हैं बाकी पोश्ट वैकेंट है 93-95 परसेंट प्रोफेसर के पोश्ट सेडिल कास्ट वर ट्राइब की वैकेंट है यह सब NFS से ले करके इंटर्वी के भीतर जितना जातिवाद विचारधारा वाद आप संग के हैं तो आप आज संग की सरकार है सं इंक्लूसिव एकडमिया नहीं बन पाए इसलिए इंक्लूसिव कंट्री नहीं बन पा रहे हैं इंक्लूसिव नेशन नहीं बन पा रहे हैं तो यह जो NFS का घोटाला है केवल किसी OBC की हकमारी नहीं है कि हजार प्रोफेसर नहीं बन पाएं आप एक देश नहीं बन पाएं आप विश्रव द्याले नहीं बन पाएं, इसलिए हम इस पूरे मामले को बहुत गंबिरता से उठा रहे हैं, और इसे राष्ट्री ए घोटाला कह रहे हैं, मेरे एक सवाल हो रहे हैं, कि जो NFS पे जो सीटे थी, जैसे इसमें दो सीटे थी, जिस पर OBC की न्यूक्ति होनी थी उनको बोला गया कि कोई लाएक उमिद्वार नहीं मिला, तो ये खाली रह गई, अब इनका आगे क्या होगा, क्या इनको दोबारा बैकलोग की तरह इस्तमाल करते हुए भरा जाएगा, इन पर न्यूक्तिया होंगी, या इसे कनवर्ट करके सवर्णों को दे दिया जाएग क्योंकि एनेफेस के खेल को इस वाली सवाल के बिना समझेंगे तो दूरा रहेगा, खाली क्यों रखा जा रहा है, एनेफेस करके करते क्या है, क्या ऐसा करते है कि अगले साल टीक वेकिंसी आ गई, और फिर उन्हें कोई काबिल सोटेबल कंडडेट मिल गया और इसको अप अगली बार जब आप एडवर्टाइज करते हो, तो क्या बैकलॉग देते हो, रिजर्वेशन लाग होने के बाद भी आज तक सटी ओबीसी को कोई बैकलॉग शॉटफॉल नहीं मिला है, थोड़ा बहुत प्रतिशत शेडूल काश्ट और ट्राइब को मिला, अगली बार ज बैकलॉग नहीं दिया गया, दूसरी बात, एक अदृष्य सा नियम ये चलाते थे, कि तीन साल तक उस रिजर्व पोष्ट को वेकिंट रखते थे, और तीन बार उसको एडवर्टाइजमेंट करके कहते थे कि कोई सुटेबल नहीं मिल रहा है, इसलिए अब इस पर कोई सम बैक्ती है, जो जो इसके पास अथा ग्यान है, वो एक आसी नमबर के API पर भी गरीब समण बन करके AWS में सुटेबल है, तिरहन बे नमबर वाला नहीं है, उस सीट को वो कनवर्ट करके अन्रिजर्ट कर देते थे, इसलिए वो लगातार NFS करते रहे हैं, तो एक तो ये काम च पायर शुडू करता है, वो रिसर्च करवाता है, वो रिसर्च पेपर बनाता है, वो सेलिबस में कमेटी में शामिल होता है, वो क्लास लेता है, तो पीडियां बदलता है, ये एक नेशन बिल्डिंग प्रोसेस है, दोबी, कुमार, लुहार, बढ़ई, नाई, मोची, इन जाती हो कि लोग जिस दिन देश के बड़े-बड़े विश्वध्यालों में प्रोफेसर बनके हजारों की क्लास ले रहे होंगे, ये देश बदलने लगेगा, और इस देश को बदलने नहीं देने चाहने वाले लोग नहीं चाहते कि वो लोग प्रोफेसर बन जाए, इ उन्होंने स्क्रेटिंग का भी लिश्ट जारी किया फिल सलेक्षन का भी लिश्ट जारी किया तब आफ इस क्रेम पकड़ पाए जेरी यू-डी यू होता तो कोई लिश्ट करता और आपकुछ नहीं जान पाथे कि आपके हजारों लोग प्रोफेसर नहीं बन पाए और आप हिंदू बन गए मेरा आखरी सवाल लक्ष्मन साहब आपने बहुत सही तरीके से समझा दिया कि ये घोटाला असल में कितने शातिर तरीके से हो रहा है और पूरी मतलब एक टर्मन है कि घास के अरे साप तो वो छिपे रहते हैं वो दिखते भी नहीं है तो उसी शब्द से मुझे बदी नाराइन तिवारी का भी नाम याद आता है कि वो घास के अरे साप की तरह छिपे रहे पूरे जीवन में हम उनके देखते हैं तो दलितों के और बहुजनों के पिछडों के subject को उनोंने अपने career बनाया किताबे लिखी, award लिए, वैख्यान दिये, उनका सम्मान हुआ बहुजनोंने बुला कर मंच पर उन्हें पूरा सम्मान दिया पूरा बहुजनों की नाम पर खाया कमाया और जब ताकत आई तो फिर जो है हाथ काट दिया अंगुठा काट दिया एकदम द्रोनाचारिय स्टाइल में तो ऐसे विक्तियों के चरित्र के बारे में उनकी चाल के बारे में आप क्या सोचता है देखे यह हमारे आएक कहावत है भोशपूरी में बढ़ जात बतियूला से चोट जात लतियूला से यह वही लोग हैं जिन्होंने इस तरह की कहावतें बनाई बड़ी जात के लोगों को बात करके सम्मानित किया जाता है और चोटी जात वाले लोगों को लात मार गए यह वो परंपरा है जिसने ऐसी ऐसी गालियां मुहावरे कहावतें बनाई है अह देश के गाओं गाओं में उसे तोड़ने और दूर करने की जिम्मेदारी लोकतांत्रिक देश में एक लोकतांत्रिक विश्रविद्याले के उपर थी उसके कंडे के उपर थी कि आप विश्रविद्याले परिसर के भीतर जातिवाद को खतम करने की बात में काम करेंगे लेकि जो तिवारी, शुकला, प्रोफेसर बनके बैठे हैं, ये जब कोई और सरकार रहती है, तो ये कभी लाल जंदा पकड़ के कॉमरेट बने रहते हैं, कॉंग्रेसी सरकार आई, उनको किसी कमिशन में जाना है, तो अचानक से उनको नहरू याद आने लगते हैं, उनको गांधी ये सहूलियत इस देश में, एकाड़िया में बैठे, अपरकाश्ट, अपरक्लास, मेल, जातिवादी लोगों को प्राप्त हैं, और हमने अपनी आखों से रुख बदलते हैं, नकाब बदलते हैं, बद्री नराण, जो वेद से लेकर के बेद तक आए हैं, वो कहते थे कि मा दिजी भी हो, तो उनको यह नहीं पता कि मंदल की विरोध में कमंदल आया था, तो यह वैसे लोग हैं, हरी गास क्यारे साथ, तो ऐसे लोग आज इस मुद्धे पर एक ट्वीट दिखा दीजी, जो मीडिया में बैठे हैं, जो एकेडमिया में बैठे हैं, तुम्हारे पर एकेडमिया में आवाज उठाते हैं, तुम कहां एकेडमिय कांसेल और एक्जेकुटिव कांसेल में कभी बोलते हूं, कभी तुमने ये सोशल अडिट करवाई अपने विश्वद्यालियों की, कि तो मैं दिल्ली विश्वद्याले के हंदी विभाग में हूं, और हमने सिंग बेचेन जी को प्रोफेसर से वह उनको विभागा देख्ष बनाने के लिए अंदोलन करना पड़ा, 72 साल की विभाग में कोई दलित पिछा उसने विभागा देख्षी नहीं, कैसा विश्वद्याले तुमने बना दिया, ये मेरा सवाल है, बद दिनायर तिवारी जै तो आगे तो तुम मेरे जैसे किसी और को आने ही नहीं दोगे, तुम शोध नहीं करने देते हो, तुम उनको मन पसंद का विशा नहीं ले देते हो, और अचानक से तुमारे बीतर का तिवारी जाग जाए, फिर भी तुम देश के टीवी चैनलों पर बैठ करके, बो दिजी जाते हैं, जो थर्टीन पॉइंट रोष्टर कभी लाते हैं, कभी एनफस लाते हैं, कभी पर्मानेट अपॉइंट में नहीं करने देना, दिल्ली विश्व द्याले में पांच जार एड़ टीचर की भार मार होगी, तुम सब को पर्मानेट करो, डाई हजार से तीन हजार तुम बाकी देश भर में पर्मानेट करो, हम मिनिममम में पॉइल्टी फुल्फिल की हो हैं, तुम करो पर्मानेट, हमें चार-चार मैने का रिचार्ज कूपन दिया जाता है, क्योंकि ये लोग जो पर्मानेट हो जाएंगे तो इन विश्व द्यालों का चरित बदल जाए और बदिनार तिवारी एक दिन जो है विश्व के उतार गोश्यत हो जाएंगे। कहकर बाहर का रास्ता दिखा दिया गया, इसलिए इसमें ज्यादा लिखने की बोलने की ज़रूरत है साथियो आपसे अपील है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि अन्या लोगों को भी ये बात समझ में आज सके कि कि किस तरह से उनकी हकमारी हो मेरे नाम सुमे चोहन है और इस वीडियो स्टोरी को शूट करने में मेरी मदद कर रहे हैं मेरे वीडियो जनलिस मोहित कुमार अगले वीडियो में मिलते हैं साथियो कि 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 कुमारी कि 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 यूट अगले वीडियो